मुंबई क्रूज ड्रग्स मामले में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की कार्रवाई लगातार जारी है। क्रूज Drugs case में चंकी पांडे की बेटी ananya panday से आज सुबह 11 बजे फिर से पूछताछ होनी है। इससे पहले गुरुवार को करीब दो घंटे तक NCB ने पूछताछ की थी। aryan khan के WhatsApp चैट में अनन्या का नाम सामने आया है। अनन्या के साथ पिता चंकी पांडे भी NCB दफ्तर पहुँचे थे। NCB ने ananya panday के घर छापा मारकर उनके मोबाइल और लैपटॉप जब्त किए। NCB ने दो दिन में बांद्रा, सीएसटी, नालासोपारा समेत पाँच जगहों पर छापेमारी की है। WhatsApp चैट को लेकर गुरुवार को ananya panday से पूछताछ होनी थी। हालाँकि सूत्रों का कहना है कि गुरुवार को अनन्या से ज्यादा पूछताछ नहीं हो पाई, सिर्फ दो घंटे ही पूछताछ हो पाई। यही वजह है कि एजेंसी ने शुक्रवार सुबह यानी कि आज सुबह ग्यारह बजे फिर से अभिनेत्री को पूछताछ के लिए NCB दफ्तर बुलाया है। बता दें कि ananya panday बॉलीवुड actor चंकी पांडे की बेटी हैं। NCB गुरुवार को एक्टर शाहरुख खान के घर मन्नत भी पहुँची। क्रूज Drugs case में शाहरुख खान के बेटे aryan khan Arthur रोड जेल में बंद हैं। आपको ये भी जानकारी दे दूँ कि गुरुवार सुबह शाहरुख खान आर्थर रोड जेल में बंद aryan khan से मिलने के लिए पहुँचे थे। वो वहाँ पर करीब पंद्रह मिनट रुके। आर्यन की गिरफ्तारी के बाद ये पहला मौका था जब शाहरुख खान अपने बेटे से मिलने पहुँचे। इससे पहले बुधवार को मुंबई की एक विशेष अदालत ने aryan khan की जमानत अर्जी खारिज कर दी थी। aryan khan और आठ अन्य को तीन अक्टूबर को हिरासत में लिया गया था और बाद में गिरफ्तार कर लिया गया। उन्हें क्रूज शिप पर NCB द्वारा छापेमारी के बाद गिरफ्तार किया, लेकिन aryan khan की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। ये मुश्किलें लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही हैं और अब कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि इसके तार जहां-जहां जुड़े हुए हैं वो लोग भी मुश्किल में फंसते हुए नजर आ रहे हैं। अगर ananya panday की बात की जाए तो कथित तौर पर कहा जाता है कि ananya panday aryan khan की बेस्ट फ्रेंड है और जो चैट वायरल हुई है उसमें अनन्या का नाम भी सामने आ रहा है। और इसी के तर्ज पर NCB लगातार अनन्या से कल भी पूछताछ कर रही थी और आज सुबह भी ग्यारह बजे समन भेजा गया है। ग्यारह बजे NCB दफ्तर में उन्हें बुलाया गया है और फिर उनसे एक बार पूछताछ की जाएगी।